सब्सक्राइब करें NMF News और बिल आइकन को प्रेस करें जिससे की आपको खबरों से जुड़ी नोटिफिकेशन पुरंत मिले संसद में आज पाकिस्तान में कुल भूशन जादफ की माता और पतनी के साथ हुए दुर्वेवार का मुद्दा उठाया गया कल्विदेश मंतरी सुश्मा सुराज तोनों सदनों में इस मुद्दे पर बयान देगी पॉंग्रिस नेता मलिक अर्जुन खडगे ने भी लोकसभा में इस मामले किनिंदा की गुश्राज चुनाफ के दौरान प्रिधान मंतरी नरेंदर मोधी दुआरा पूर्व प्रिधान मंतरी मनमोहन सिंग पर दिये गए बयान पर आज संसद में गतिरोध खत्म हो गया है राजे सभा में वितमंत्री एरुन जेटली ने बयान दिया है कि चुनाफ के दोरान पी एम मोधी ने मनमोहन सिंग पर सवाल नहीं उठाये थे बता दे किस मुद्धे पर विपक्ष लगातार पी एम मोधी से माफी की मांग कर रहा था फिर शर्मसार हुई रासधानी रास्री रासधानी दिल्ली एक बार फिर से शर्मसार हो गई है दिल्ली में चलतीकार में एक लड़की से सामूहिक दुश्कर्म का मामला सामने आया है घटना के बाद आरोपी लड़की को द्वार का सेक्टर 21 मेट्रो स्टेशन के पास फेंक कर फरार हो गए पलिस ने मामला दर्च कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है तीहाड प्रशासन को पता चला है कि दाओद इबराहिम दिल्ली के लोकल गुंडो की मदद से छोटा राजन को मरवानी की साज़िश रश्रा था इसके बाद एक बार फिर से जेल के अंदर बंद छोटा राजन की सुरक्षा पर सवाल उठ रहे हैं अलाके तीहाड प्रशासन ने कहा है कि राजन की सुरक्षा में विशेश गार्ड लगे हैं और छोटा राजन की सुरक्षा को लेकर कोई रिस्क नहीं लिया जा रहा है तो ये थी दिन बर की पांच बड़ी खबरे देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए अनमेफ न्यूज ऑफिशल पर बने रही है